आज के वीडियो में बिना धूप दिखाए आंवले का अचार बनाएंगे और इसे लंबे समय तक कैसे हमें सुरक्षित रखना है ये भी जानेंगे। आंवला आयुर्वेद में सुपरफूड माना जाता है, इसे Amritphal के नाम से भी जाना जाता है। आज के इस रेसिपी में स्वाद और सेहत का अनमोल खजाना है। इस अचार को सिंपल और पारंपरिक मसालों के साथ बनाएंगे, घर में हर किसी को पसंद आएगी। बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। वीडियो को अंत तक देखें, अपने परिवार को परोसे हेल्थ और टेस्ट का बेस्ट कॉम्बो। नमस्ते दोस्तों, मैं सुमंगला अपने चैनल ओ kitchen में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज की सुपर टेस्टी और हेल्दी आंवले के अचार की रेसिपी बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये ले लिया है लगभग 400 ग्राम आंवले। सर्दियों में बाजार में ये बहुत आसान तरीके से मिल जाते हैं। ये छोटा सा फल हमारे सेहत के लिए रामबाण है। आयुर्वेद में इसे Amritphal भी कहते हैं। तो देखिए हमें आंवले के अचार बनाने के लिए ना इसी तरीके के आंवले चाहिए, ना बहुत ज़्यादा इनमें दाग लगे होने चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा ये दबे हुए होने चाहिए। इस तरीके के फ्रेश और साफ़ सुथरे आंवले हमें लेने हैं और इन्हें हमें अच्छी तरीके से पानी में 2-3 पानी धोकर निकाल लेना है। धोना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाज़ार में कई हाथों से ये छूकर आते हैं तो इनमें काफ़ी जम्स और मिट्टी लगे हुए आते हैं। तो अब मैंने इनको अच्छी तरह से धो लिया है और इनको मुझे स्टीम करना है, जिसके लिए मैं इन्हें इडली मेकर में इस तरीके से रख लूँगी। और इडली मेकर में मैंने यहाँ पे देखिए निकाल लिया है और नीचे मैंने इसके कुकर में पानी रख लिया है इस तरीके से। और हम स्टीमर में इसको इस तरीके से रख लेंगे और ऊपर से ढक्कन लगाकर हमें गैस पे इन्हें रखना है कम से कम 15 मिनट के लिए। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें भी इस स्टीम कर सकते हैं। मेरे पास स्टीमर नहीं था तो मैंने यहाँ पे इडली मेकर का इस्तेमाल किया इन्हें स्टीम देने के लिए। 15 मिनट के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था और इन्हें हल्का सा मैंने यहाँ पे ठंडा होने दिया है। तो देखिए ये आंवले हमारे जो हैं बहुत बढ़िया तरीके से स्टीम हो गए हैं। आपको मैं दिखाती हूँ। जब ये इस तरीके से फटने वाले स्टेज में आ जाते हैं ना तो ये हमारे आंवले परफेक्ट है। अगर आप इन्हें बॉईल कर रहे हैं तो आप सिर्फ 10 मिनट के लिए बॉईल करिएगा और अगर आप स्टीम दे रहे हैं तो इस तरीके से 15 मिनट कम से कम इन्हें लग जाता है। अब मैंने इनको पूरी तरीके से ठंडा कर लिया है और इनके अब हम सीड हटा लेते हैं। इनके बीज हटाना बहुत ही आसान हो जाते हैं क्योंकि उबलने के बाद ये अपने आप से जो है अलग हो जाती है इनकी एक एक कलियां। तो इस तरीके से हमें इनके बीज निकाल देने हैं और इनकी एक एक कलियों को हम इस तरीके से निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से हमें सारे के सारे आंवले जो हैं इनके बीज हटा के ले लेना है। तो देखिए हमारे आंवले हमने बीज हटा लिए हैं इनके और इन्हें हमें फ़ैन के नीचे कम से कम 2 घंटे के लिए रखना है। और साथ में ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ 20 ग्राम ये हरी मिर्च है। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे ले सकते हैं। मैंने हरी मिर्च को बीच में से इस तरीके से स्लिट करके ले लिया है। इन दोनों चीज़ों को हमें फ़ैन के नीचे 2 घंटे के लिए रखना है। फ़ैन के नीचे रखने से इनके मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। तो हमें पूरी तरीके से इनका मॉइस्चर जो है हटा लेना है। तो अब हम इन्हें फ़ैन के नीचे रख लेते हैं।
तो यहाँ पे मैंने फ़ैन के नीचे इन्हें रख दिया है। यहाँ पे आप चाहें तो धूप दिखा सकते हैं, लेकिन बिना धूप के भी अचार बहुत बढ़िया बन जाते हैं और ख़राब नहीं होते हैं। अब इनका मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे फ्राइंग पैन में ये 1.5 चम्मच मैंने सौंफ ऐड कर लिया, 1 चम्मच मेथी दाना, 1 चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा ऐड कर लिया है, 2 चम्मच मैंने यहाँ पे पीली और काली वाली सरसों मिक्स करके ऐड कर लिया है और यहाँ पे आधा चम्मच अजवाइन ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ों को हमें धीमी आंच पर हल्का हल्का इनका मॉइस्चर ख़त्म होने तक सेक लेना है। गैस का फ्लेम धीमी आंच पर रखना यानी लो रखना है और इनका हल्का सा कलर भी चेंज हो जाएगा और हल्की हल्की धीमी धीमी से खुशबू आने लगेगी। तो तब इन्हें हमें हटा लेना गैस से और इनको एक प्लेट में हम रख लेंगे तो पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इनको हटा लिया है और इनका मैं पाउडर बना के तैयार कर लूँगी। तो मिक्सर जार में इन्हें ऐड कर लेंगे और इन्हें कोर्सली ग्राइंड करना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे हल्का सा इन्हें दरदरा ही रखा है। तो इस तरीके का हमें मसाला चाहिए अपने अचार के लिए। और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे कढ़ाई गरम कर लिया है, जहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ये 1 कप या एक छोटा कटोरी यहाँ पे मैंने सरसों का तेल ले लिया है। अचार में सरसों का तेल जो है बहुत बढ़िया लगता है और इन्हें हमें तब तक गर्म करना है जब तक इनमें से एक धुआं ना उठने लगे। तो ये हमने यहाँ पे सरसों का तेल भी गर्म कर लिया और इनको हल्का सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और थोड़ा सा इन ठंडा होने के बाद मैं इनमें ऐड कर लूँगी ये हींग। तेल जो है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए यहाँ पे, वरना ये जो मसाले हम ऐड करने वाले हैं वो जल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा ठंडे में ही मैंने यहाँ पे हींग ऐड किया और ये कच्ची हल्दी पाउडर हमने ऐड कर लिया है। 2 चम्मच यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लिया है और साथ में जो हमने मसाले बना के रखे थे उनको ऐड कर लिया है। साथ में हम ऐड कर लेंगे 2 चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक। नमक जो है अचार में थोड़े ज़्यादा क्वांटिटी में पड़ता है, तो आप उस अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में मैंने यहाँ पे 1/4 चम्मच कलौंजी यानी कि मंगरेल ऐड कर लिया है और 1 बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे अमचूर का पाउडर ऐड किया है। इससे जो हमारे अचार बनेंगे ना बहुत ही चटपटे से बनेंगे। अगर आप यहाँ पे अमचूर का पाउडर नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं या फिर विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्के गर्म तेल में मसाले डालने से आप देख सकते हो मसाले जो है बढ़िया तरीके से फूल गए हैं। तो अब यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे ये जो हमने आंवले स्टीम करके और पंखे के नीचे सुखा के रखे थे उनको। स्टीम करने से यहाँ पे हमारे आंवले के सारा कसेलापन जो है वो ख़त्म हो चुका है, तो इसीलिए हम यहाँ पे स्टीम करते हैं। और इस साथ में ऐड कर लेंगे हरी मिर्च जो हमने पंखे के नीचे सुखा के रखे थे। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। आप देख सकते हो मिक्स करते ही आपको दिख रहा होगा कि अचार का कलर जो है कितना बढ़िया आया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं, बहुत टेस्टी होते हैं और हेल्दी तो है ही। और तेल की क्वांटिटी यहाँ पे हमने थोड़ा सा ज़्यादा रखा है क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव्स का काम करते हैं। तो जब तक हमारे अचार में बढ़िया तरीके से तेल होगा, हमारे अचार जो है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। और ये देखिए, मैंने रात भर के लिए इन्हें इसी तरीके से ढक कर के स्लैब पे ही छोड़ दिया था और ये जो तेल है ना बढ़िया तरीके से ऊपर आ गया है। तो ये हमारे अचार जो है ना बढ़िया हो गए हैं। बीच बीच में आप इन्हें मिक्स करते रहिए, तो इससे ये अचार जो है अच्छी तरह से मसाले आंवले में भिन जाते हैं और अचार का स्वाद जो है बढ़ जाता है। वैसे तो ये इंस्टेंटली खाने के लिए भी तैयार हो जाता है, आप चाहें तो तुरंत से इसे खा सकते हैं, लेकिन आप इसे 1 से 2 दिन के बाद खाएंगे तो स्वाद बहुत बढ़िया आएगा। अब इन्हें कर लेते हैं स्टोर। इनको स्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पे कांच की बर्नी ले ली है और इन्हें हम देंगे हींग की धुनी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दालचीनी स्टिक को अच्छी तरह से गैस पे भून कर ले लिया है और इस पर हल्का सा हम हींग डालेंगे, जिससे ये धुआं छोड़ना शुरू करेगा। हम इस तरीके से अपने बर्नी को रख देंगे और 1-2 मिनट के लिए इन्हें इसी तरह से रहने देंगे। हींग की धुनी देने से अचार की सेल्फ लाइफ जो है वो बढ़ जाती है और कांच की बर्नी में भी रखने से हमारे अचार जो है लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं। आप कोयला या फिर दालचीनी के स्टिक से इस तरीके से धुनी दे सकते हैं। तो देखिए ये हमारे 2 मिनट हो गए और ये देखिए हमारी धुनी हम अच्छी तरीके से बर्नी में लग गई है। तो अब कर लेते हैं हम अचार को इसमें स्टोर। तो पूरी तरीके से धुआं जो बाहर निकल जाएगा, तो इसमें रख लेंगे हम अचार। तो ये देखिए हमारे अचार जो है कितनी बढ़िया तरीके से मसालों के साथ अच्छी तरीके से कोट हो गए हैं। इनको हम निकाल लेते हैं बर्नी में। फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करेगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। आज की रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज़ की अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद। मिलते हैं अगले स्वादिष्ट सफ़र पे।